Manhole और उनके उपयोग। अब हम मैनहोल और उनके उपयोग के बारे में जानेंगे। मैनहोल जमीन के अंदर बनाए जाने वाले चैम्बर हैं, जिसे ईंटों की चिनाई या आर सी सी से बनाया जाता है। ये जमीन की ऊपरी सतह और जमीन के अंदर के बीच की कड़ी के रूप में काम करते हैं, जिसके माध्यम से नीचे मौजूद उपयोगिता सेवाओं तक पहुंचा जा सकता है और उनका रखरखाव किया जा सकता है। इनका निर्माण सीवर लाइन में उपयुक्त अंतराल पर किया जाता है और इनकी मदद से सीवर पर पहुंचा जाता है। इनका इस्तेमाल जमीन के अंदर की सेवाएं जैसे कि पानी, सीवर, टेलीफोन, बिजली, गैस कनेक्शन आदि को जोड़ने, जांच करने, वाल्व को एडजस्ट करने या रखरखाव करने के लिए एक्सेस पॉइंट के रूप में किया जाता है। मैनहोल के खुले हिस्से को मैनहोल कवर या ढक्कन की मदद से ढक दिया जाता है। ढक्कन की मदद से आकस्मिक दुर्घटनाएं या मैनहोल के अनाधिकृत उपयोग को रोका जाता है। ये ढक्कन धातु या मिल में तैयार किए कंक्रीट, कांच, अत्यंत कठोर प्लास्टिक या अन्य मिश्रित सामग्रियों के बने होते हैं। आमतौर पर मैनहोल को धातु के सामानों से तैयार किया जाता है, जिसमें दीवार के भीतरी हिस्से में सीढ़ियां लगी होती हैं। आमतौर पर इसका प्रवेश द्वार गोलाकार होता है, जिस पर कवर डालकर आकस्मिक दुर्घटना को रोका जाता है। आमतौर पर मैनहोल का निर्माण शहरी क्षेत्रों में सड़कों और फुटपाथ पर किया जाता है।